नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top और आपके साथ मैं हूँ देवाशीष कुमार। देखिए, लगातार हम स्वर्गीय रामविलास पासवान और चिराग पासवान से जुड़ी खबरें आपके सामने साझा कर रहे हैं और इस वक्त भी हम दिल्ली के जनपथ स्थित उसी बंगले के ठीक बाहर खड़े हैं जहां इससे पहले रामविलास पासवान और चिराग पासवान रहा करते थे। इस वक्त भी मैं उसी बारह जनपद के बाहर मौजूद हूं और यहां आज की क्या स्थिति, हालांकि तीन दिन हो चुके हैं, लगातार हम खबरें आपके सामने पेश कर रहे हैं। इस वक्त क्या ताज़ा हालात हैं वो चलिए हम आपको बता देते हैं। देखिए, आज यहाँ पर तीसरा और तीसरे दिन की अगर हम हालात की बात करें तो यही वो बारह जनपद का आवास है जहां इससे ठीक पहले स्वर्गीय रामविलास पासवान को ये आवास मिला हुआ था और उसके ठीक बाद उनके बेटे सांसद चिराग पासवान इसी आवास में रहा करते थे। ये दिल्ली का बारह जनपद है, ठीक सड़क के किनारे वीआईपी इलाका है। और देखिए इस वक्त की जो ताज़ा हालात यहाँ के हैं वो हम आपके सामने साझा कर रहे हैं। देखिए, कल की तस्वीरें हमने आपको दिखाई थी कि कल तमाम सामान जो घर के अंदर थे उनको बाहर कर दिया गया था और आज कुछ बहुत सामान अभी भी जो हैं यहाँ पर पड़े हैं। स्वर्गीय रामविलास पासवान की यादों से जुड़ी हुई, उनके तमाम चीज़ों से जुड़ी हुई। आज भी देखिए वो तमाम डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आपको दिख जाएंगे, तमाम वो चीज़ें आपको वहाँ पर दिख जाएंगी, चाहे वो लेटर पैड हो या फिर और भी बहुत कुछ हो। पुरानी तस्वीरों का जिक्र जो हमने कल किया था और हमारी ही खबर से कई आ, सोशल मीडिया में ऐसी खबरें और ऐसी तस्वीर प्रस्तुत की गई। देखिए, ये सब पुरानी तस्वीरें हैं जब स्वर्गीय रामविलास पासवान को मिला करता था, उनको दिया जाता था और ये तमाम पुरानी चीज़ें आज भी यहाँ पर स्वर्गीय रामविलास पासवान की यादों को समेटे हुए आज भी मौजूद हैं। चाहे वो हर एक तरह के कार्यक्रम हो, जिस भी, भी कार्यक्रम में स्वर्गीय रामविलास पासवान जाया करते थे, वहाँ पर मिला करते थे और उनको वहाँ पर दिया जाता था। वो तमाम तस्वीरें आप देखिए कि यहाँ पर चाहे वो आ, कोई भी डेलीगेट्स हो उनसे मिला करते थे, उन तमाम लोगों से मिला करते थे। और ये कल की तस्वीर, हमारी ही कल की तस्वीर को ट्वीट किया गया बहुत जगह पर और इसी तस्वीर को हमने कल दिखाया था कि कैसे जब केंद्र में मंत्री थे रामविलास पासवान, उस समय प्रधानमंत्री दौरे पर थे और देखिए प्रधानमंत्री से वो मुलाकात कर रहे थे। प्रधानमंत्री खास स्वर्गीय रामविलास पासवान को पसंद किया करते थे क्योंकि मौसम वैज्ञानिक के नाम से स्वर्गीय रामविलास पासवान जाना जाया करते थे। उनको केंद्र में कोई भी ऐसी सरकार नहीं हुई जब वो जिसमें मंत्री ना रहे हो। और ये तमाम तस्वीरें इस वक्त आपको हम उसी बारह जनपद जो कि स्वर्गीय रामविलास पासवान के नाम से जाना जाता था, आज की हालात क्या है, तीसरे दिन है आज। और आज देखिए कल तक जो यहाँ रामविलास पासवान के नाम का नेम प्लेट था वो तक उखड़ चुका है। यहाँ देखिए बारह जनपद का वही बोर्ड था वो उखड़ चुका है। और जैसा कि जानकारी है और इससे पहले भी आप सबको पता है कि इससे ठीक पहले जो वो आवास था वो रेल मंत्री को ये आवंटन कर दिया जा चुका है। और देखिए अभी भी कुछ सामान घर के अंदर है और यही जो स्मृति है जो चिराग पासवान ने बनवाई थी वो यहाँ पर अभी भी मौजूद है। इधर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ भी देखिए तमाम वो सामान यहाँ पर अभी भी मौजूद हैं, चाहे वो हम मैंने जैसे ज़िक्र किया कि तमाम चीज़ों से जुड़ी हुई तमाम वो चीज़ें, चाहे वो अंबेडकर की मूर्ति हो या फिर वो देखिए ये अभी भी तमाम सामान्य जो हैं वो इस वक्त इसी बारह जनपद आवास के ठीक बाहर जो है वो मौजूद है। अब देखिए वो तमाम तस्वीरें अभी भी सड़क पर ही बिखरी है जो कल तक इस घर के अंदर शोभा का काम करती थी, सजने का काम करती थी, वो आज भी देखिए कि किस तरह से यहाँ पर बाहर में बिखरे हुए हैं। तमाम तस्वीरें आपके सामने हम रख रहे हैं इसी बारह जनपद आवास से। और कल जैसा कि चिराग पासवान से हमने बात की तो उन्होंने कहा था कि हालांकि इस घर से उनकी बहुत यादें जुड़ी हैं, बहुत बचपन की स्मृतियां जुड़ी हैं, तमाम चीज़ें जुड़ी हैं, तो स्वाभाविक सी बात है किसी भी लोग जब घर पर रहते हैं, चाहे वो अपना हो या फिर किराए का हो, अगर उससे पारिवारिक जुड़ाव जुड़ जाता है तो फिर एक अलग सी बात है। यहाँ कल तक बैनर पोस्टर हुआ करते थे, वो भी देखिए आज यहाँ पर उखड़ चुका है। बाकी तमाम लोग जो स्वर्गीय रामविलास पासवान को जानने वाले हैं, जो उनको याद करते हैं, जो चिराग पासवान से जुड़े हैं, वो तमाम लोग अभी भी यहाँ पर मौजूद हैं। थोड़े मायूस ज़रूर भी हैं, इनसे भी हम लोग बातचीत करेंगे। लेकिन फ़िलहाल जो तस्वीरें इस वक्त हम आपके सामने रख रहे हैं वो वही बारह जनपद का एरिया है, जहां पर ठीक इससे पहले तीस सालों से भी ज़्यादा समय स्वर्गीय रामविलास पासवान, उनका पूरा परिवार और उनके तमाम वो समर्थक जो दिन रात उनके कार्यों में लगे हुए रहते थे, उनके तमाम चीज़ों पर लगे हुए रहते थे, लोग यहाँ पर रहा करते थे। तो इस वक्त इसी घर के बाहर से The India Top आपको आज तीसरे दिन भी वो तमाम चीज़ों के बारे में जिक्र कर रहा है, वो तमाम चीज़ें दिखा रहा है जो बारह जनपद और स्वर्गीय रामविलास पासवान के नाम से ही जाना जाता था। अब ये आवास रेल मंत्री को आवंटित कर दिया गया है, अब इसमें कोई नया मेहमान आने वाला है। फिलहाल स्वर्गीय रामविलास पासवान की यादें इस घर से बहुत जुड़ी हुई है। उनका पूरा परिवार इस घर में बहुत लंबे समय से रहा करता था, लेकिन अब ये बंगला पूरी तरह से खाली हो चुका है। दिल्ली से देवाशीष कुमार की रिपोर्ट।